Hello Dear Students, Welcome Back Dear Students, यदि आपको किसी वर्ड का उच्चार नहीं पता, तो आप क्या करेंगे? Obviously, आप किसी authentic और standard dictionary को consult करेंगे जैसे कि मेरे पास है Oxford की Advanced Learner's Dictionary by AS. लेकिन जब आप उस वर्ड को देखते हो, तो उसके अंदर कुछ symbols मिलते हैं जैसे कि यदि मैं आपसे पूछ हूँ, कि इस वर्ड का proper pronunciation क्या होगा? तो आप guess करेंगे, लेकिन जब आप dictionary consult करते हो, तो आपको मिलता है कुछ इस नहीं से उसका उच्चर न मिलता है, यानि कि कुछ symbols होते हैं slash के अंदर यानि आपको symbols का पता है, तो आपको पता चल जाएगा तो आज का जो हमारा topic है, वो है phonetic symbols Dear students, there are 44 sounds in English, 24 consonants and 20 vowels सबसे पहले हम consonants के symbols को study करते हैं, हमारा first जो है पहः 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 आपको पहः आपक्चर आपको पहः आपको टो च च च इस न поч़ का आपको अश्को geek टो बंग्ड़ tiger tea tiger tea f' f' fan fët next shr sh shard shi next k k as kite kite की हब हब है हैं थ थिं थिक तो देरा नाइन वाइसलेड वाइसलेड वाइसलेस अब याद करने का भी एक तरीका है वोइसलेस कंसोनेंट्स था पचास टफश कहा था यहांकर हमारी जो नाइन जो हैं यह वोइसलेस कंसोनेंट्स हो गए अब रसे व्वज कंसोनेंट्स हें इन्में हैं था दा गइन गजड गज गण join, जो sound simple जग में होती है, उसका phonetic transcription यह होता है, जो के somewhat d और z की तरह दिखाई देता है, next है, ज, as in the word, zoo, zip, next, as in the word, vision, pleasure, pleasure, जो हमारा जय होता है, नीचे जो एक बिंदू होता है, वो साउंड विजन और प्लैजर में होती है. Next, ल, ल, as in the words, लेंग, लेंग, मा, मे, as मेंगो, मेंग, next, न, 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 नोज, लेंग, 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 लेंग तधिस दें, यह यह, यह यह यह, यह यलू यहां पर 15 हमारी वोस्ट साँड्स हो गए आप अगर देखेंगे तो इन सिंबल्स को याद करना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है जो वर्ड होता है जैसे कि पॉ का जू फनाटिक ट्रांस्क्रिप्शन है सब्सक्राइब करते हैं वाउल सिंबल्स की है सो इन इन इंगलेश्ट देर ट्वेंटी वाउल्स हमारे प्योर वाउल्स है और एट जो है सबसे पहले बात करते हैं कि प्योर वाउल्स के सिंबल्स कौन से हैं फिर्स्ट है हमारा इए एजन सीट बीट नेक्स्ट इए इसका जो फरनेटिफ ट्रांस्क्रिप्शन है कई जए आपको ऐसा भी मिलता है नेक्स्ट अ टेन नेट ना तो यह टेन ए होता और ना ही पूर रूप से ए होता इन दोलों की बीच की जो साउंड है वो यह साउंड होती है यह हमारे जो फोर है इन्हें हम फ्रंट वावल्स कहते हैं फ्रंट वावल्स इसलिए कहा जाता है कि फ्रंट ओफ दे टंग टंग का जो फ्रंट पार्ट है वो हमारी हाड पलेट की डारेक्शन में मूव करता है नेक्स्ट है आ आ आ एज इन वर्ड फार कार्ड ओ ओ ओ ओ एज इन पॉर्ट गॉट इसलाइटली रांड़ लिप्स नेक्स्ट ओ इसमें आपके लिप्स पून हुप से रांड होते हैं जैसे कि अगर हम देखते हैं डॉक्टर यह जो सिनमर होता है उसकी साउंड होती है यह सी को होगा उलटका रख दिया और दूप भींदी रखा दें तो यह हमारी साउंड बनती है एज इन सो सो वोल वोल नेक्स्ट ओ जिसे हम छोटा ओ कहते हैं यह वो साउंड होती है उट्ट वॉक्ट ओ एज इन मून नून इन इन हम बोलते हैं बैक वैक वाउस जब टंग का बैक चुपार्ट है वह सोफ परेट डिरेक्टर में मू करता है इन इन सिमबल्स को जब हम प्रनाउंस करते हैं नेक्स्ट अ र अर अर अस इन दो वर्ड गर्ड शर्ट नेक्स्ट अ एस इन दो वर्ड कट बट्ट यह दू सिंबल है इंग्लिश लेंग्वेज में सबसे ज्यादा इस्तिमार होने वाली यह वर्ड है इसे हम स्वा सांड बहुते हैं जैसे कि अब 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 अगव जब इसका इस्तिमार क्या जाता है तो स्ट्रेस जो है सेकंड इस लेवल पर चला जाता है अब बात करते हैं डिप्थॉंड के बारे में वें वन वावल सांड ग्लाइड तुवर्ड जाने कि जब एक वावल सांड दूसरी वावल सांड की तरफ ग्लाइड करती है इन शोट आप कह सकते हैं जब एक वर्ड में दो वावन्स साउंड्स आएं वो डिप्ठाउंड्स होते हैं यह संक्या में जो आइट हैं फिर्स्ट है हमारा ए ए यह ए और अ दो साउंड होगी ए जैसे कि से प्लेइए आप इसमें ओ प्लेस इ a plus a इसमें दो आम साँ होगी boy, toy next, i, i as in the words buy, buy, try next, a, u, au go, now हम ऐसे go बोल देते हैं और no बोलते हैं right pronunciation of the word is go, now next, ao, now mouse next, e, near near, dear in English, जो last की जो r, अरर साँंड है उसे वो अक्सल एस्टेरिक होती है वो ना के बराबर बोली जाते है लेकिन, r के तुरंत बाद यदि कोई vowel sound आती है, तो r का उचाण किया जाता है, जैसे कि अगर हम कहें r, un, हम बोलेंगे run, लेकिन last का last में अगर आ रहा है तो उसका उचाण पिल्कुल स्लाइटल ना के बराबर होता है जैसे कि निया तेर, हीर, हीर next ए or आ, ए, है, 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 शेर, शेर, शेर our last is वो, as in the words, पूर, पूर, तूर, पूर सो आज अमने स्टेडि की 44 सांद के स्यम्बल्स की I hope आपको आपको एलेक्षर पसन ना होगा So please like, share and subscribe my channel Thank you